तो स्वागत है आप सभी का gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, लंबा चौड़ा बोर्ड पर लिखा हुआ है, तो ये उर्दू ग्रामर नहीं है बल्कि hindi grammar है। तो hindi grammar के अंतर्गत आज के इस वीडियो में हम लोग उपसर्ग और प्रत्यय को पढ़ने वाले हैं। उपसर्ग और प्रत्यय hindi grammar का एक ऐसा टॉपिक है ना जिससे क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में हर साल और हर बार पूछे जाते हैं। आप लोग कोई भी किसी भी ईयर का क्वेश्चन पेपर उठाकर देख लीजिए, उपसर्ग और प्रत्यय से दो क्वेश्चन पक्का है कि मिलेगा, हंड्रेड परसेंट ये श्योरिटी है। आप देख ले कोई भी क्वेश्चन पेपर उठाकर, रहेगा तो रहेगा। और इसी में स्टूडेंट जो है ना कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको समझ में नहीं आता है कौन से शब्द में उपसर्ग क्या है और प्रत्यय क्या है, मतलब उपसर्ग और प्रत्यय वो पहचान नहीं पाते हैं। तो आज के इस वीडियो में इसी मुद्दे पर डिस्कस होने वाला है, एकदम बेहतरीन ढंग से विस्तार से हम लोग समझेंगे कि उपसर्ग और प्रत्यय किसे कहते हैं और उपसर्ग और प्रत्यय को पहचानने का एकदम ज़बरदस्त ट्रिक मैं आप लोगों को बताऊंगी। मतलब आज के इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अगर आप लोग अंत तक बिना स्किप किए ध्यान से सुनते हुए और समझते हुए देख लेते हैं तो मैं पूर्ण विश्वास के साथ कह सकती हूँ कि आज के बाद से आप लोग को कभी भी उपसर्ग और प्रत्यय पहचानने में एक परसेंट भी दिक्कत और परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोग बेहद समझदार हैं, समझते हैं कि वीडियो बहुत ही बहुत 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 ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। So now without any delay let's go to start. और आप लोग स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है इस तरह के निरंतर क्लास लेते रहने की और इस तरह के ज़बरदस्त ट्रिक लाते रहने की। ये जो मोटिवेशन मिलता है ना आप लोगों के लाइक शेयर से ही मिलता है, तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें। सबसे पहले समझते हैं हम लोग उपसर्ग को कि उपसर्ग किसे कहते हैं। उपसर्ग आखिर ये है क्या? उपसर्ग को इंग्लिश में कहा जाता है प्रीफिक्स और उर्दू में कहा जाता है साबका। तो अक्षर या फिर अक्षरों का समूह जो किसी शब्द के स्टार्टिंग यानी कि शुरुआत में जुड़कर उस शब्द का अर्थ बदल दे और एक नया शब्द बना ले, तो उस अक्षर या फिर अक्षरों के समूह को हम लोग कहते हैं उपसर्ग। इंग्लिश में प्रीफिक्स और उर्दू में साबका। ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। मान लीजिए एक शब्द है डर, और डर के आगे नी लग गया। देखिए डर के आगे अगर नी लगा दिया जाए तो ये निडर बन जाता है। पहले था डर, ठीक है ना, फियर यानी कि डर लगना, और डर के आगे जैसे ही हम लोग नी, जो कि एक अक्षर है, अक्षर लगा दिए नी, तो निडर हो गया, यानी कि अर्थ बदल दिया। निडर मतलब जो मतलब जो डरे ना उसको कहते हैं निडर, ठीक है ना। तो अर्थ बदल दिया ना, डर से डायरेक्ट अर्थ बदल दिया निडर, यानी कि जो डरे ना, और एक नया शब्द बन गया निडर। तो ये जो अक्षर स्टार्टिंग में जुड़ा है ना, ये अक्षर स्टार्टिंग में शुरुआत में जुड़कर अर्थ बदल दिया है और नया शब्द बना दिया है, तो इसी अक्षर को क्या कहेंगे? उपसर्ग कहेंगे। I hope आप लोगों को अब समझ में आ गया होगा। वैसा अक्षर या फिर अक्षरों का समूह जो किसी शब्द के स्टार्टिंग में जुड़कर उस शब्द का अर्थ बदल देता है और एक नया शब्द बना लेता है, उस अक्षर या फिर अक्षरों के समूह को कहते हैं उपसर्ग। तो देखिए ये जो नी जो है ना, ये एक उपसर्ग है जो कि डर के आगे लग गया है नी, तो निडर हो गया है। तो निडर में उपसर्ग कौन सा है? नी। उसी तरह निकम्मा में उपसर्ग क्या है? तो नी है, ठीक है ना, यानी कि स्टार्टिंग में नी लगा है, नी उपसर्ग लगा है, जिसकी वजह से नया शब्द बना है निकम्मा, ठीक है। तो यहाँ तक तो I hope आप लोगों को उपसर्ग समझ में आ गया। अब समझते हैं हम लोग प्रत्यय किसे कहते हैं। ठीक इसी का अपोजिट कर दीजिए, यानी कि वैसा अक्षर या फिर अक्षरों का समूह जो किसी शब्द के लास्ट में, उपसर्ग जो था ना वो स्टार्टिंग में जुड़ रहा था और बस प्रत्यय लास्ट में जाकर जुड़ जाता है, यानी कि वैसा अक्षर या फिर अक्षरों का समूह जो किसी शब्द के लास्ट में यानी कि अंत में जाकर जुड़ जाए और उस शब्द का अर्थ बदल दे, एक नया शब्द बना ले, तो उस तरह के अक्षर या फिर अक्षरों के समूह को क्या कहते हैं? प्रत्यय कहते हैं। जैसे कि एक शब्द है दुकान, और दुकान के लास्ट में, दुकान का मतलब तो आप लोग जानते हैं जहाँ से आप लोग सामान वगैरह जाकर खरीदते हैं, ठीक है ना। अब दुकान के लास्ट में दार लगा दिया जाए तो दुकान और दार, दुकानदार बन जाता है, यानी कि दुकान का डायरेक्ट अर्थ ही बदल गया, अब दुकानदार हो गया। अब दुकान नहीं, दुकानदार, यानी कि जो दुकान, जिस व्यक्ति का दुकान है उसको कहेंगे दुकानदार, ठीक है ना। तो यहाँ पर अर्थ बदल जा रहा है, दुकानदार हो जा रहा है और एक नया शब्द बन गया दुकानदार। तो इसीलिए लास्ट में जो दार जुड़ा है ना, दार में दो अक्षर है, एक दा है और दूसरा है र, तो दो अक्षरों का समूह है दार, तो दार को क्या कहेंगे? प्रत्यय कहेंगे। इसी तरह मान लीजिए आहट है, घबराना के लास्ट में आहट लगा दीजिए तो घबराहट हो जाता है। घबराहट घबराहट घबराहट, आप लोग बोल कर देखिए लास्ट में आप लोगों को पता चलेगा कि आहट जोड़ा गया है, आहट, घबराहट घबराहट, आहट, यानी कि आहट भी क्या है? प्रत्यय है, ठीक है, जो कि शब्द के लास्ट में, घबराना के लास्ट में जाकर जुड़ गया है और एक नया शब्द बना लिया है घबराहट। उसी तरह ले लीजिए यहाँ पर सुंदरता, पहले सुंदर था, लास्ट में ता, पहले सुंदर था और लास्ट में जाकर ता जुड़ गया, ता एक अक्षर है, लास्ट में ता जाकर जुड़ गया तो एक नया शब्द बन गया सुंदरता। तो सुंदरता में प्रत्यय क्या है? ता। तो I hope यहाँ तक आप लोग एकदम हंड्रेड परसेंट आप लोगों को क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा कि उपसर्ग और प्रत्यय किसे कहते हैं। प्रत्यय को इंग्लिश में कहा जाता है सफिक्स और उर्दू में कहा जाता है लाहका, याद रखिएगा, ठीक है ना। अब चलिए बात कर लेते हैं कि उपसर्ग और प्रत्यय को पहचानेंगे कैसे, क्योंकि क्वेश्चन पूछ देता है, कोई भी एक शब्द उठा लेगा जैसे कि निदान, और क्वेश्चन पूछेगा कि निदान में उपसर्ग कौन सा है, ऑप्शन में ये वाला नहीं दे देगा, ये वाला नहीं नहीं देगा, बल्कि ये वाला मतलब नॉर्मल वाला नहीं देगा, उसके बाद से ये वाला भी नहीं देगा, उसके बाद से दान दे देगा, मतलब चार ऑप्शन दिया रहेगा और आप लोगों को पहचानना रहता है कि कौन से शब्द में क्या उपसर्ग है। और यहीं पर स्टूडेंट जो है ना कंफ्यूज हो जाते हैं और वो पहचान नहीं पाते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एकदम ज़बरदस्त ट्रिक लेकर आ गई हूँ। आप समझिए कि एक तरीका है उपसर्ग और प्रत्यय को पहचानने का। देखिए जितना भी उपसर्ग होता है ना, सारा का सारा मैं उपसर्ग लिख दी हूँ, इससे बाहर आप लोगों के एग्जाम में पूछेगा ही नहीं। मतलब जो भी लफ्ज़ उठाएगा ना, जो भी शब्द उठाकर आप लोगों के एग्जाम में पूछेगा, उसमें उपसर्ग रहेगा तो इसी में से उपसर्ग रहेगा। सारा का सारा मैं उपसर्ग लिख दी हूँ और प्रत्यय भी मैं सारा का सारा लिख दी हूँ। जितना भी प्रत्यय होता है ना, लगभग सभी प्रत्यय को लिख दी हूँ, जितना भी इम्पोर्टेंट होता है हर एक प्रत्यय को, मतलब टोटल उपसर्ग और टोटल प्रत्यय लिख दी हूँ। आप लोगों के एग्जाम में जो भी क्वेश्चन पूछेगा ना, इसी में से वो उपसर्ग रहेगा और प्रत्यय रहेगा और कहीं से नहीं रहेगा। तो बस आप लोग को करना क्या है, जितना भी उपसर्ग है और जितना भी प्रत्यय है आप लोग को ध्यान से इसको पढ़ लेना है। अभी मैं आप लोग को पढ़कर पढ़ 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 कर बताऊंगी और आप लोग टेंशन फ्री रहिए, ये याद हो जाएगा। मैं बोल रही हूँ आप लोग को याद हो जाएगा, क्योंकि इसमें याद करने वाली कोई बात ही नहीं है। मान लीजिए भर पेट है तो आप लोगों को डायरेक्ट समझ में आ रहा है कि पेट के आगे भर लग गया है तो भर पेट बन गया है, यानी कि भर क्या है, उपसर्ग है। तो इसमें याद करने वाली बात ही कहाँ है। बस आप लोग को एक नज़र, जितना भी ये उपसर्ग और प्रत्यय लिखी हूँ ना, एक नज़र दौड़ा लेना है और पढ़ लेना है, ताकि समझ में आ जाए कि कौन कौन सा उपसर्ग होता है और कौन कौन सा प्रत्यय होता है। मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेने का मौका दूंगी, आप लोग बेफिक्र रहिए, आप लोग आराम से स्क्रीनशॉट लेकर जिरॉक्स भी निकलवा लीजिएगा। उससे होगा ये कि आप लोग रिवीजन कर पाएंगे आसानी से, ठीक है ना। आप लोगों को लिखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, आराम से स्क्रीनशॉट लेकर और जिरॉक्स निकलवा लो और रिवीजन करते रहो। जितना भी उपसर्ग है, जितना भी प्रत्यय है, मैं लिख ही दी हूँ। तो एक काम करती हूँ, सबसे पहले आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेने का ही मौका देती हूँ। ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए हम लोग उपसर्ग और प्रत्यय को फटाफट एक एक करके समझ लेते हैं। जितना भी उपसर्ग है, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई लिख दी हूँ, इससे बाहर आप लोगों के एग्जाम में नहीं पूछेगा। जो भी शब्द उठा कर देगा ना, उसमें उपसर्ग रहेगा तो यही उपसर्ग रहेगा। टोटल मैं उपसर्ग लिख दी हूँ और टोटल प्रत्यय लिख दी हूँ, ठीक है ना। तो नी तो आप लोग समझ गए, नी क्या है, एक उपसर्ग है, जो कि निडर में क्या है, नी दिख जा रहा है आप लोगों को, निकम्मा में नी दिख जा रहा है। उसी तरह भर पेट और भरपूर में उपसर्ग क्या है, तो आप लोग देख सकते हैं पेट के आगे भर लगा है, पूर के आगे भर लगा है, यानी कि भर क्या है, एक उपसर्ग है, भर एक उपसर्ग है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पर कुकर्म, कुकर्म में आप लोगों को आराम से ये समझ में आ रहा होगा कि कुकर्म है, यानी कि कर्म के आगे कु लगा है, यानी कि कुकर्म में उपसर्ग कौन सा है, तो वो है कु। तो ये याद करने वाली बात है, ज़रा आप ही लोग बताइए, ये याद करने वाली बात है? याद करने वाला ये टॉपिक ही नहीं है। आराम से खुद ये कॉमन सेंस की बात है, आप लोग खुद समझ सकते हैं कि हाँ इस शब्द के आगे ये उपसर्ग लगा है और इस शब्द के पीछे ये प्रत्यय लगा हुआ है, आसानी से आप लोग समझ सकते हैं। तो देखिए कुकर्म के आगे डायरेक्ट दिख जा रहा है कि कु लगा हुआ है, तो कु क्या हो गया, एक उपसर्ग हो गया। उसी तरह कपूत, पूत के आगे क लग गया है तो इसमें क्या है, क एक उपसर्ग है। उसी तरह मान लीजिए एक शब्द दे दिया आप लोग के एग्जाम में कि सुसंगति में बताइए उपसर्ग कौन सा है। ऑप्शन ए में दे देगा सु, बी में दे देगा स, सी में दे देगा गति और डी में दे देगा ती। तो बताइए तो सुसंगति में उपसर्ग कौन सा है? तो डायरेक्ट दिख जा रहा है, संगति के आगे क्या लगा है? सु लगा है, यानी कि सुसंगति इस शब्द में जो उपसर्ग है वो है सु, ठीक है ना। उसी तरह सपूत, सपूत, पुत के आगे सौ लग गया है, यानी कि इसमें सौ जो है ना एक उपसर्ग है। तो देखिए नी, भर, कु, क, सु, स, ये सब क्या है? उपसर्ग है, जो कि किसी शब्द के स्टार्टिंग में जुड़ जाते हैं, आगे जुड़ जाते हैं और उसका अर्थ बदल देते हैं और एक नया शब्द बना लेते हैं। ये सब क्या है? उपसर्ग है। उसी तरह अ क्या है? एक उपसर्ग है जो कि गाध के आगे लग गया है और अगाध बना लिया है। उसी तरह अनमोल, मोल में अन लग गया है, स्टार्टिंग में अन लग गया है तो ये अनमोल बन गया है, यानी कि अनमोल में जो उपसर्ग है वो है अन, ठीक है ना। उसी तरह अधमरा, मरा था पहले, स्टार्टिंग में क्या जुड़ गया? अध, यानी कि इस शब्द में उपसर्ग कौन सा है? अध। उसी तरह दुबला, तो आप लोग देख सकते हैं पहले था बला और स्टार्टिंग में आगे आकर क्या जुड़ गया? दू, यानी कि दू क्या है? एक उपसर्ग है, ठीक है, यानी कि प्रीफिक्स है, आप यूँ कह सकते हैं ये सबका है उर्दू में, ठीक है। बिन खाए, पहले तक खाए और स्टार्टिंग में आगे क्या जुड़ गया? बिन, यानी कि बिन भी एक उपसर्ग है। उसी तरह उत या फिर उद, ये दोनों भी क्या है? उपसर्ग है। उत जो है ना, उत्तम, आप लोग सुने होंगे ये लफ्ज़ है उत्तम, तो क्वेश्चन पूछ सकता है आप लोग के एग्जाम में कि उत्तम में, उत्तम में उपसर्ग कौन सा है। ऑप्शन में दे देगा ऊ, सिर्फ ऊ दे देगा या फिर उत दे देगा और ये नीचे जो है ना हल नहीं देगा, सिर्फ ऊ और त देगा, नॉर्मल त, ठीक है। उसके बाद से लास्ट ऑप्शन सी में दे देगा म, किसी भी तरह से दे देगा और उसमें सही ऑप्शन भी देगा, ऐसा नहीं है कि सही ऑप्शन नहीं देगा, सही ऑप्शन देगा ऊ और ये वाला त के नीचे हल रहेगा, ठीक है ना। तो उत, जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को दिखाई दे टिक कर दीजिएगा अगर ये क्वेश्चन पूछे तो। तो उत्तम में जो उपसर्ग है वो है उत। उसी तरह उद्गम, उद्गम में जो उपसर्ग है वो है उद। तो उत और उद ये दोनों क्या है? उपसर्ग है, जो किसी शब्द के स्टार्टिंग में जुड़ जाते हैं और एक नया शब्द बना लेते हैं, ठीक है ना। उसी तरह उप भी क्या है? एक उपसर्ग है, जैसे कि उपकार, उपवन, पवन क्या, वन के आगे उप लग गया है, कार के आगे उप लग गया है, यानी कि उप क्या है? एक उपसर्ग है। उसी तरह नी, देखिए नी, निदान, निपात, ठीक है ना, ये जितने भी शब्द हैं इनके स्टार्टिंग में नी जुड़ा हुआ है, ये वाला नी, तो फिर ये क्या है? एक उपसर्ग है। अगर क्वेश्चन पूछेगा तो आप लोग छोड़कर नहीं आइएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, पराजय, पराक्रम, आप लोग देख सकते हैं जय के आगे परा लगा है, क्रम के आगे परा लगा है, यानी कि उपसर्ग कौन सा है? परा है, ठीक है। परिजन और परिहास, जन के आगे परी लगा है, हास के आगे परी लगा है, यानी कि उपसर्ग जो है ना वो परी है, ठीक है, परी एक उपसर्ग है। उसी तरह निर्गुण, निश्चल, देख सकते हैं आप लोग, गुण के आगे निर लग गया है, यानी कि निर क्या है? उपसर्ग है। चल के आगे निश लग गया है, यानी कि निश क्या है? एक उपसर्ग है। याद रखना है, निर और निस दोनों क्या है, उपसर्ग है, और इससे बना शब्द यहाँ पर लिख दी हूँ मैं, निर्गुण और निश्चल, ठीक है। उसी तरह प्र एक उपसर्ग है, जैसे कि प्रचार, प्रताप आप लोग सुने होंगे। प्रचार कैसे बना, चार के आगे प्र लग गया, प्रचार बन गया, यानी कि प्र क्या है, एक उपसर्ग है। उसी तरह प्रताप, ठीक है, महाराणा प्रताप आप लोग नाम सुने होंगे, तो प्रताप जो प्रताप है ना वो उसमें क्या है, वो उपसर्ग से बना हुआ है। प्रताप जो लफ्ज जो शब्द है वो उपसर्ग से बना है। उसी तरह प्रतिदिन, प्रति व्यक्ति, तो व्यक्ति के आगे प्रति लगा दो, दिन के आगे प्रति लगा दो, तो नया नया शब्द बन जा रहा है, प्रतिदिन, प्रति व्यक्ति, यानी कि प्रति क्या है, उपसर्ग है, ठीक है। उसी तरह ये सारे उपसर्ग हैं, जैसे कि अति या फिर अधि। देखिए अति काल या फिर अधिकार, ठीक है ना, काल के आगे अति लग गया है यानी कि अति उपसर्ग है। अधिकार के कार के आगे अधि लग गया है, अधि क्या है, उपसर्ग है। उसी तरह दूर और अनु भी क्या है, उपसर्ग है। दुर्गम आप लोग सुने होंगे, अनुशासन सुने होंगे, दुर्गम, गम के आगे दूर लग गया है, अनुशासन, शासन के आगे अनु लग गया है, तो ये लफ्ज़ नया नया शब्द बना है, ठीक है ना। उसी तरह अपहरण और अभिमान आप लोग देख सकते हैं, हरण के आगे अप लगा है तो नया शब्द बना है अपहरण, यानी कि ये शब्द जो है ना उपसर्ग से मिलकर बना है, और उपसर्ग कौन सा है, अप है, अप स्टार्टिंग में लगा है तो अपहरण यानी कि अब क्या है, उपसर्ग है। उसी तरह अभिमान, मान के आगे अभी लग गया है यानी कि अभी क्या है, उपसर्ग। उसी तरह औ आ, अवस्थित आगमन, यानी कि अवस्थ ये जो अ है ना स्थित के आगे लग गया है तो अवस्थित बन गया है, यानी कि अ क्या है, उपसर्ग है। उसी तरह आगमन, गमन के आगे आ लग गया है तो आगमन बन गया है, एक नया शब्द बन गया है सिर्फ आ लगने की वजह से, यानी कि आ उपसर्ग है। उसी तरह वी सुने होंगे, ज्ञान के आगे वी लगाकर विज्ञान, विज्ञान शब्द सुने होंगे, साइंस आप लोग पढ़े भी होंगे विज्ञान सब्जेक्ट को, तो विज्ञान ये जो शब्द बना है ना ये उपसर्ग से बना है, स्टार्टिंग में वी लगाया गया है, ठीक है ना। तो वी क्या है, विज्ञान में उपसर्ग कौन सा है, तो वी है। उसी तरह सम भी क्या है, एक उपसर्ग है, जैसे कि सम्मान, मान के आगे सम लग गया तो सम्मान। उसी तरह सुपुत्र, सुपुत्र, पुत्र के आगे सु लग गया है, सु क्या है, उपसर्ग है, ठीक है ना। बदौलत सुने होंगे आप लोग, बदौलत या फिर बदनाम, तो दौलत के आगे ब लगा हुआ है, देख सकते हैं। बदनाम, नाम के आगे बद लग गया है। ये आप लोग खुद, ये कॉमन सेंस वाली बात है, इसमें याद करने वाली कोई बात ही नहीं है। आप लोग खुद देखिए, दौलत था स्टार्टिंग में ब लग गया है, नाम था स्टार्टिंग में बद लग गया है, यानी कि आप लोग आप लोगों को साफ साफ दिख जा रहा है कि इस शब्द में जो उपसर्ग है वो है ब, ब क्या है, एक उपसर्ग है। उसी तरह नाम के आगे बद लगा है, यानी कि इस शब्द में जो उपसर्ग है ना वो है बद, ब और बद क्या है, उपसर्ग है। उसी तरह बर या फिर बा, ये दोनों क्या है, उपसर्ग है। जैसे कि देखिए बर्खास्त और बाइज्जत, बर्खास्त और बाइज्जत दोनों में देखिए स्टार्टिंग में क्या है, बर, यानी कि बर एक उपसर्ग है, बाइज्जत, इज्जत के आगे स्टार्टिंग में क्या लग गया है, बा, यानी कि बा भी क्या है, उपसर्ग है। उसी तरह बिल्कुल, कुल के आगे बिल लग गया है, यानी कि बिल क्या है, उपसर्ग है। बिला परहेज, परहेज के आगे बिला लग गया है, यानी कि बिला भी क्या है, एक उपसर्ग है। बेईमान और अलगरज, देखिए मान के आगे ईमान मैं बोल रही हूँ, ईमान के आगे, ईमान के आगे बे लग गया है। देखिए ईमान के आगे बे लग गया है, यानी कि बे क्या है, उपसर्ग है। उसी तरह अल गरज, पहले गरज था और स्टार्टिंग में अल लग गया है, यानी कि अल भी क्या है, उपसर्ग है। आप लोग खुद देख सकते हैं। कमज़ोर, कमज़ोर शब्द में उपसर्ग कौन सा है, पहले था ज़ोर और इसके स्टार्टिंग में लग गया है कम, यानी कि इस शब्द में जो उपसर्ग है वो है कम है। उसी तरह खुशबू, इस शब्द में उपसर्ग कौन सा है बताइए, पहले बू था, बू, और स्टार्टिंग में खुश लग गया है, यानी कि इस शब्द में जो उपसर्ग है वो है खुश। खुशहाल भी आप लोग सुने होंगे, हाल के आगे खुश लगा दो तो खुशहाल बन गया, यानी कि खुशहाल में उपसर्ग क्या होगा, तो खुश होगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, गैर और दर। देखिए गैर हाजिर, इस शब्द को देखिए और बताइए इस शब्द में उपसर्ग कौन सा है। पहले था हाजिर और स्टार्टिंग में क्या लग गया है, गैर, यानी कि इस शब्द में जो उपसर्ग है वो है गैर। दरकार, पहले था कार और स्टार्टिंग में क्या लग गया, दर, यानी कि इस शब्द में जो उपसर्ग है वो है दर, ठीक है। फिलहाल, फिलहाल ये जो शब्द है ना इसमें डायरेक्ट दिख जा रहा है, पहले हाल था और स्टार्टिंग में फिल जुड़ा है, यानी कि फिल क्या है, उपसर्ग है, ठीक है। फी घर, घर के आगे फी लग गया है, यानी कि फी भी एक उपसर्ग है। उसी तरह नापसंद, पहले पसंद था, स्टार्टिंग में ना जुड़ गया है, साफ साफ दिख जा रहा है कि इस शब्द में जो है ना ना एक उपसर्ग है। लाचार, पहले चार था, स्टार्टिंग में ला जुड़ गया है, इस शब्द में भी डायरेक्ट दिख जा रहा है कि इस शब्द में जो उपसर्ग है वो है ला। अब बताइए इसमें याद करने की ज़रूरत है? शब्द को देखकर ही आप लोग पहचान पाएंगे कि वो उस शब्द में उपसर्ग कौन सा है, ठीक है ना। सरकार, कार के आगे सर लग गया है, यानी कि इस शब्द में जो है ना सर एक उपसर्ग है, ठीक है ना। सरदार, दार के आगे सर लगा है, यानी कि सर एक उपसर्ग है, ठीक है ना। हम वतन, हम सफ़र, ये दोनों शब्द जो है ना इसके स्टार्टिंग में हम लगा हुआ है, यानी कि इन दोनों शब्द में जो उपसर्ग है वो कौन सा है, वो है हम। हर रोज़ हर वक्त, रोज़ के आगे हर लगा है, वक्त के आगे हर लगा है, तो इन दोनों शब्द में जो उपसर्ग है वो है हर, हर रोज़ हर वक्त। तो ये जितने भी है ना, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक और फिर ये यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये टोटल जो है उपसर्ग है, ठीक है ना। टोटल मैं उपसर्ग बता दी, इससे बाहर आप लोगों के एग्जाम में पूछेगा नहीं। मतलब जो भी शब्द उठाकर आप लोगों के एग्जाम में पूछेगा ना कि बताइए इस शब्द में कौन सा उपसर्ग है, उस शब्द में जो उपसर्ग रहेगा ना, उपसर्ग वो इसी में से रहेगा, इसी में से रहेगा, याद रखिएगा, इससे बाहर नहीं रहेगा, ठीक है। इसीलिए मैं बोल रही हूँ इसको आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा, एक बार नहीं चार पांच बार पढ़ लीजिएगा ताकि याद हो जाए, माइंड में फिट हो जाए ऑटोमेटिकली। मैं बोल रही हूँ ना, अगर आप इसको चार पाँच बार पढ़ते हैं ना तो आप लोगों के माइंड में ये ऑटोमेटिक फिट हो जाएगा, आप लोगों को याद करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, प्रत्यय को देखते हैं।
प्रत्यय जैसा कि मैं बताई जो लास्ट में जुड़ जाए और एक नया शब्द बना ले। देखते हैं आहट। आहट ये एक प्रत्यय है। घबराना और लास्ट में आहट जोड़ दीजिए तो घबराहट, चिल्लाहट, तो घबराहट चिल्लाहट लास्ट में क्या है, आहट है, आहट जोड़ दिया गया है तो आहट क्या है, एक प्रत्यय है। उसी तरह देखिए सूखा, सोया, जागा, तो आप लोग देख सकते हैं ये जो सूखा शब्द है ना, सूखा, आप लोग खुद बोल कर देखिए, सूखा लास्ट में आ, आ, यानी कि समझ में आ रहा है कि इस शब्द में जो प्रत्यय है वो है आ। सूखा में लास्ट में आ जुड़ा हुआ है तो आ एक प्रत्यय है। उसी तरह सोया, इसमें या है, या, ये नहीं कि आ बोलने लगे, जी नहीं, सोया, या है ना, या, सो और लास्ट सोना प्लस लास्ट में या जोड़ दिया गया सोया, ठीक है ना, तो या इसमें प्रत्यय है। सोया में इस शब्द में प्रत्यय कौन सा है, तो या है। जागा, अब इसमें जागा जब आप लोग बोलेंगे जागा, यानी कि लास्ट में आ, आ, आ प्रोनाउंसिएशन जो है ना निकल रहा है, आ उच्चारण उच्चारित हो रहा है, तो आ जागा इस शब्द में जो है वो प्रत्यय क्या कहलाएगा, आ कहलाएगा, या नहीं कहलाएगा, आ। देखिए लास्ट में सोया, इसमें या समझ में आ रहा था कि हाँ लास्ट में या जुड़ा हुआ है, तो बोल रहे थे सोया शब्द में जो प्रत्यय है वो है या, लेकिन सूखा और जागा जब बोला जा रहा है तो लास्ट में आ प्रत्यय दिख रहा है, ठीक है ना, तो सूखा और जागा में जो प्रत्यय होगा वो आ होगा। उसी तरह सुंदरता, पहले सुंदर था, लास्ट में ता जुड़ दिया, जोड़, जोड़ दिया गया तो सुंदरता हो गया, तो ता क्या है, ये जो लास्ट में ता जुड़ा है ये एक प्रत्यय है। उसी तरह पढ़ता, लास्ट में क्या जुड़ा हुआ है, ता, यानी कि इस शब्द में जो प्रत्यय है वो है ता। धरती, आप लोग देख सकते हैं पहले धर था, लास्ट में ती जोड़ दिया, जोड़ दिया गया, यानी कि धरती हो गया, ये नया शब्द बन गया और इस शब्द में जो प्रत्यय है वो है ती, ठीक है ना। उसी तरह जाकर, कारीगर, जाकर में देख सकते हैं स्टार्टिंग में जा है और इसके लास्ट में कर जोड़ दिया गया है, यानी कि इस शब्द में जो प्रत्यय है वो है कर। उसी तरह कारीगर, लास्ट में क्या है, गर, गर प्रत्यय है। तेली, तेली आप लोग बोल कर देखिए, तेली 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 बोलिए, लास्ट में ई, आप लोगों को समझ में आएगा कि लास्ट में ई प्रोनाउंस हो रहा है, यानी कि तेली इस शब्द में जो प्रत्यय है वो है ई, ठीक है। तेल और प्लस ई, तेली, ठीक है ना, तो तेली हो गया, इसमें ई एक प्रत्यय है। उसी तरह फांसी, गर्मी, भारी, तो ये जितने भी शब्द है लास्ट में ई, ई जोड़ दिया गया है, बड़ी ई जोड़ दिया गया है, यानी कि प्रत्यय क्या है, ई। ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ई वाला भी पूछ देता है कभी कभी। आगे बढ़ते हैं, मुखिया और हलवा, आप लोग खुद देखिए, मुखिया, पहले मुख था और लास्ट में क्या जोड़ दिया गया, ईया, ईया जोड़ दिया गया, तो क्या हो गया, मुखिया। यानी कि इस मुखिया शब्द में जो प्रत्यय है वो है ईया, मुखिया, ईया, ईया, यानी कि इस शब्द में क्या है, ईया एक प्रत्यय है। हलवा, इस शब्द में उआ जो है ना, उआ, ये नहीं कि सिर्फ आ बोल दे, जी नहीं, सिर्फ आ नहीं होगा, उआ होगा। हलवा, हल था और उसमें उआ जोड़ दिया गया तो हलवा हो गया, तो उआ, हलवा इस शब्द में जो प्रत्यय होगा वो उआ होगा। ऑप्शन में दिया रहेगा। मान लीजिए क्वेश्चन पूछ देता है कि हलवा में प्रत्यय कौन सा है, हलवा शब्द में प्रत्यय कौन सा है, लास्ट में आ अगर दे देता है तो आ नहीं टिक कर दीजिएगा आप लोग, आ नहीं होगा, देखिएगा उआ भी दिया रहेगा ऑप्शन में, उसको टिक करना है, ठीक है। उसी तरह सपेरा में देख सकते हैं, एरा जो है ना वो एक प्रत्यय है। चालक, इस चालक शब्द में स्टार्टिंग में चाल है और लास्ट में अक जोड़ दिया गया है, चालक, तो अक जो है ना ये एक प्रत्यय है, ठीक है ना। चालक में प्रत्यय कौन सा है, अक। उसी तरह खिलौना, ढक्कन, तो खिलौना में आप लोग देख सकते हैं औना, खिलौना, खिलौना, यानी कि औना जो है ना इस शब्द में प्रत्यय लगाया गया है, प्रत्यय जोड़ा गया है। उसी तरह ढक्कन, इस शब्द में प्रत्यय बताइए क्या है, ढक्कन यानी कि अन्न, ढक्कन, अन्न लगा दिया गया है तो नया शब्द बन गया है। उसी तरह लड़ाई, इस शब्द में जो है ना प्रत्यय आई है, ठीक है। उसी तरह महिमा, महिमा इस शब्द में प्रत्यय ईमा होगा, महिमा, महिमा, ईमा, ईमा, ठीक है ना, ईमा प्रत्यय है। उसी तरह दिखावा, दिखावा में आवा, दिखावा, आप लोग खुद बोलिए दिखावा, आवा, आप लोगों को समझ में आएगा कि लास्ट में आवा प्रोनाउंस हो रहा है, दिखावा, यानी कि इस शब्द में जो है ना प्रत्यय है आवा। अगर आप लोग को प्रत्यय पहचानना हो ना तो आप लोग खुद एक बार उस शब्द को पढ़ कर देख लीजिएगा, लास्ट में जो भी प्रोनाउंस होगा ना उसको आप लोगों को ऑप्शन में दिया रहेगा, धीरे से टिक कर देना है। जैसे कि दिखावा, आप लोग पढ़ कर देखिए, दिखावा, दिखावा, लास्ट में आवा, आवा प्रोनाउंस हो रहा है, यानी कि आवा क्या है, दिखावा में प्रत्यय है। उसी तरह ये जो सजावट शब्द है इसमें प्रत्यय बताइए क्या होगा, खुद पढ़िए, सजावट, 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 तो पता चलेगा कि लास्ट में क्या आ रहा है, आवट, आवट, सजावट, यानी कि सजावट इस शब्द में जो प्रत्यय है वो है आवट। कितना आसान है पहचानना प्रत्यय। दुकानदार, जैसा कि एग्जाम्पल में देख कर आप लोगों को बताई, पहले दुकानदार था, लास्ट में क्या जोड़ दिया गया है, दार जोड़ दिया गया है, दुकानदार, यानी कि इस शब्द में प्रत्यय दार होगा। उसी तरह वान, धन और वान, धनवान, तो इस शब्द में प्रत्यय जो है वो वान है। मिठास, मिठास आप लोग खुद बोल कर देखिए, इस शब्द में अगर आप लोग को प्रत्यय को पहचानना है ना तो बोलिए मिठास, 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 लास्ट में पता चल रहा है कि क्या जुड़ा हुआ है, आस, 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 मिठास, मिठास, लास्ट में आस, आस, यानी कि इस मिठास शब्द में जो प्रत्यय है वो है आस। ये नहीं कि सिर्फ सौ लगा कर चले आए, ऑप्शन में तो दिया रहेगा आस, और सौ भी दिया रहेगा, लेकिन ये आप पर डिपेंड करता है कि आप सही लगा कर आते हैं कि गलत लगा कर आते हैं। एक बार पढ़ लीजिएगा उस शब्द को, मिठास लास्ट में आस, पता चल रहा है ना, तो आस हो गया प्रत्यय। उसी तरह बालपन, तो इससे तो साफ साफ जाहिर हो जा रहा है कि इस बालपन शब्द में जो प्रत्यय है वो है पन, पन, बचपन, बालपन, लड़कपन, तो लास्ट में पन, पन, पन क्या है, एक प्रत्यय है, ठीक है। उसी तरह त्व और अरा भी एक प्रत्यय है, जैसे कि देवत्व, नारित्व, पुरुषत्व, ठीक है ना। तो त्व लास्ट में त्व जो है ना ये जुड़ जाता है और एक नया शब्द बना लेता है, तो त्व एक क्या है, प्रत्यय है। देव, देवत्व शब्द में त्व जो है एक प्रत्यय है। उसी तरह बंजारा, बंजारा में, बंजारा इस शब्द में बंजारा, आरा, आरा जो है ना वो एक प्रत्यय है, ठीक है ना। उसी तरह खर्चीला, खर्च और प्लस ईला, ईला जोड़ दिया गया है, खुद पढ़कर देखिए, खर्चीला, खर्चीला, यानी कि लास्ट में ईला प्रोनाउंस हो रहा है, तो इस शब्द में, खर्चीला शब्द में जो प्रत्यय है वो क्या होगा, ईला होगा। उसी तरह विषैला, यानी कि लास्ट में ऐला, ऐला रहेगा, ठीक है ना, यानी कि विषैला इस शब्द में जो प्रत्यय है वो है ऐला, ठीक है ना, विषैला, ठीक। आगे बढ़ते हैं हरा, जैसे कि एक हरा, दोहरा, तिहरा होता है ना, तो लास्ट में हरा जोड़ दिया गया है, एक हरा, दोहरा, तिहरा, ठीक है, लास्ट में हरा प्रत्यय है, ठीक। उसी तरह ईया, बिटिया, बिटिया में लास्ट में क्या है, या, तो इस शब्द का प्रत्यय क्या कहलाएगा, या कहलाएगा। खिलाड़ी, लुहारिन, खिलाड़ी, इस शब्द में प्रत्यय आड़ी है, ठीक है ना, खिलाड़ी। और उसी तरह लुहारिन, लुहार, लुहारिन में लास्ट में आप अगर आप लोग पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि लुहारिन लास्ट में क्या है, इन, इन प्रोनाउंस हो रहा है, यानी कि लास्ट में इन प्रत्यय जोड़ा गया है, तो इन क्या हो गया, प्रत्यय हो गया। उसी तरह आना और आनी भी क्या है, प्रत्यय है। देखिए राजपूताना, राजपूताना यानी कि राजपूताना लास्ट में क्या है, आना, आना क्या है, एक प्रत्यय है इस राजपूत राजपूताना शब्द में। उसी तरह नौकरानी, नौकरानी आप लोग पढ़कर देखिए, नौकरानी यानी कि लास्ट में क्या है, आनी, नौकरानी, देवरानी, जेठानी, ये जितने भी शब्द है ये लास्ट में आनी प्रत्यय जोड़कर ही बने हुए हैं, ठीक है ना। तो नौकरानी में इस शब्द में प्रत्यय क्या होगा, आनी। राजपूताना में प्रत्यय क्या होगा, आना, ठीक है ना। उसी तरह घुमक्कड़ में बताइए प्रत्यय क्या होगा, घुमक्कड़, बोल कर देखिए इस शब्द को, घुमक्कड़, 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 लास्ट में अक्कड़, अक्कड़, यानी कि घुमक्कड़ शब्द में जो प्रत्यय है ना वो अक्कड़ है। उसी तरह बहाओ बचाओ, बोल कर देखिए, बहाओ बचाओ, यानी कि बहाओ और बचाओ में जो प्रत्यय है ना वो है आओ, बचाओ, बहाओ, यानी कि आओ आओ, यानी कि आओ क्या है, एक प्रत्यय है, ठीक है। लकड़हारा, लकड़हारा में लास्ट में दिख जा रहा है कि हारा, लकड़हारा, हारा जो है ना वो एक प्रत्यय है। लिखावट इस शब्द में बताइए क्या होगा, लिखावट इस शब्द में जो प्रत्यय होगा वो होगा आवट, लिखावट, लिखावट, आवट, वो आवट होगा। लिखावट साफ साफ दिख जा रहा है कि लास्ट में आवट, लिखावट यानी कि आवट जोड़ा गया है, तो आवट क्या हो गया, प्रत्यय हो गया। उसी तरह टिकाऊ बिकाऊ, टिकाऊ बिकाऊ, टिकाऊ बिकाऊ, आप लोग बोल कर देखिए लास्ट में आऊ आऊ, यानी कि आऊ क्या है, प्रत्यय है। ये देखा जाए ना तो बहुत ही मज़ेदार टॉपिक भी है जिसमें बोलने के बाद हंसी भी आती है, ठीक है ना। आगे देखिए दयालु झगड़ालू, दयालु झगड़ालू, दयालु झगड़ालू, पता चलेगा कि लास्ट में आलू आलू जोड़ा गया है, दयालु लास्ट में दया प्लस आलू, ठीक है, दया प्लस आलू दयालु बना है, तो दयालु लास्ट में क्या जोड़ा गया है, आलू। उसी तरह झगड़ालू लास्ट में आलू जोड़ा गया है प्रत्यय, तो इन दोनों शब्दों में जो है ना प्रत्यय आलू होगा। उसी तरह होनहार, होनहार शब्द में जो प्रत्यय प्रत्यय है वो है हार है। लिखने वाला है, इससे तो डायरेक्ट समझ में आ जा रहा है, लिखना प्लस उसमें जोड़ दिया गया है वाला, लिखने वाला, तो इसमें प्रत्यय क्या कहलाएगा, वाला होगा, ठीक है ना। लिखने वाला इस शब्द में जो प्रत्यय होगा वो क्या होगा, वाला। लिखने वाला, पढ़ने वाला, दौड़ने वाला, भागने वाला, दूध वाला, गाय वाला, तरह तरह के शब्द है जिसके लास्ट में वाला लगा रहता है, तो उस शब्द में प्रत्यय क्या होगा, वाला, क्योंकि वाला जोड़कर ही वो शब्द बना रहता है, तो प्रत्यय वाला होगा, ठीक है। उसी तरह सड़ियल, अड़ियल, लास्ट में इयल, ईयर जो इयल जोड़ दिया गया है, ठीक है ना, तो सड़ियल इस शब्द में क्या होगा, प्रत्यय यल होगा। उसी तरह गवैया, खेवैया, गवैया खेवैया आप लोग सुने होंगे शब्द, तो लास्ट में वैया जोड़कर बनाया गया है इस तरह के शब्द, ठीक है। पुजारी, पुजारी शब्द आप लोग देख सकते हैं, पुजारी या फिर भिखारी, लास्ट में आरी जोड़ा गया है, पुजारी भिखारी, आप लोग खुद बोल कर देखिए, पुजारी भिखारी, लास्ट में आरी प्रोनाउंस हो रहा है, तो आरी क्या होगा, प्रत्यय होगा इन दोनों शब्द में। उसी तरह ऐतिहासिक, दैनिक, ऐतिहासिक बोलिए, दैनिक बोलिए, ये जितने भी शब्द हैं ना लास्ट में पता चल रहा है कि इक जोड़ा गया है, इतिहास और प्लस इक, ऐतिहासिक, ठीक है ना, ऐतिहासिक, दैनिक, इन सभी शब्द में जो प्रत्यय है वो क्या है, इक है। उसी तरह पेटू, बाजारू, पेटू बाजारू, पेट प्लस ऊ पेटू, बाजार प्लस ऊ बाजारू, यानी कि लास्ट में ऊ जोड़ा गया है, ऊ प्रत्यय है, ठीक है ना। तो पेटू और बाजारू इन दोनों शब्द का प्रत्यय क्या कहलाएगा, ऊ कहलाएगा, यानी कि इन दोनों शब्द में प्रत्यय ऊ है, बड़ा वाला ऊ, ठीक है। उसी तरह चित्रकार, चित्र था, लास्ट में कार जोड़ दिया गया है, चित्रकार बना दिया गया है। कथाकार, कथा लास्ट में कार जोड़ दो, कथाकार, चित्रकार, कथाकार, तो ये जो कार है ना ये एक प्रत्यय है। उसी तरह श्रेष्ठतम, उच्चतम, ये जितने भी शब्द हैं इन सभी शब्द में जो प्रत्यय है वो है तम, लास्ट में तम जोड़ दिया गया है, श्रेष्ठ और प्लस तम, श्रेष्ठतम, ठीक है ना, तो तम हो गया प्रत्यय। उसी तरह एकता, लास्ट में क्या है, ता, एक और लास्ट में ता जोड़ दिया गया, यानी कि एकता। तो इस शब्द में प्रत्यय क्या कहलाएगा, प्रत्यय क्या होगा, ता होगा। उसी तरह बुढ़ापा, ठीक है, बुढ़ापा में लास्ट में पा जोड़ दिया गया है, यानी कि इस शब्द में जो प्रत्यय है वो है पा, ठीक है ना, पा प्रत्यय है इस शब्द में। तो जितने ही प्रत्यय थे हर एक प्रत्यय को मैं लिखकर और पढ़कर बता दी, जितने भी उपसर्ग थे हर एक उपसर्ग को लिखकर मैं पढ़कर बता दी। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अब कहीं से भी आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे, क्वेश्चन तो उठाएगा कहीं से भी, लेकिन आंसर यहीं से मिलेगा। मतलब कि जो भी उस शब्द में उपसर्ग रहेगा ना, इसी वीडियो से रहेगा, यानी कि इसी उपसर्ग और इसी प्रत्यय से रहेगा, ठीक है ना। जो भी अब आप लोग एग्जाम में जो भी क्वेश्चन पूछे उसमें उपसर्ग और प्रत्यय से क्वेश्चन रहेगा तो इसी में से रहेगा और कहीं से नहीं, ठीक है। ये मैं पूर्ण विश्वास के साथ कह रही हूँ, क्योंकि हर एक उपसर्ग और प्रत्यय बता चुकी हूँ आप लोगों को। बस आप लोगों को तो मैं स्क्रीनशॉट लेने का मौका दे चुकी हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट ले चुके हैं। तो अब आप लोगों को करना यही है कि हर दो तीन दिन के बाद इस सारे के सारे उपसर्ग और प्रत्यय को रिवीजन करना है। स्क्रीनशॉट लेकर रखे रहिए और हो सके तो जीरोक्स निकलवा लीजिए, रिवीजन करने में आसानी होगी। और दो तीन दिन के बाद इसको रिवीजन करते रहिए। मैं आप लोगों को पूर्ण विश्वास दिलाती हूँ कि इससे क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में एक भी नहीं छूटेगा, उपसर्ग और प्रत्यय से छूटने वाला ही नहीं है। तो चलिए आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई हूँ समझ में आया है और वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं और लाइक फटाफट कर दें। देखिए लाइक तो बनता है, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोगों के रिश्तेदार हैं, जितने भी आप लोग के छोटे बड़े भाई बहन दोस्त हैं, चाहो तो शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें और सभी लोगों का भला हो, ठीक है ना। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।